Hello students, welcome to VIDYAARTH. Students, जैसा कि आप जानते हैं कि टेंथ मैथ्स में हमने फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर लिया है रियल नंबर्स, और अब आगे हम मूव होंगे सेकेंड चैप्टर की तरफ जो है पॉलिनॉमियल्स। अगर आपने अभी तक रियल नंबर्स के वीडियो लेक्चर्स अटेंड नहीं किए हैं तो मेरा सजेशन ये है कि आप पहले उसको अटेंड करेंगे, उसके बाद फिर स्टार्ट करेंगे चैप्टर टू पॉलिनॉमियल्स। तो ये है स्टूडेंट्स पॉलिनॉमियल्स चैप्टर का पार्ट वन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन, तो आपको मैं वर्ड पॉलिनॉमियल का मीनिंग समझाऊँगा यहाँ पे, ध्यान से सुनिए। पॉलिनॉमियल्स तो लिखा है यहाँ पे an algebraic expression of the form P of x. तो पहले तो आप इस टर्म पी ऑफ एक्स का मतलब समझिए। पी मीन्स पॉलिनॉमियल और x means x is a variable जिसके टर्म्स में पूरा एक्सप्रेशन लिखा हुआ है। स्टूडेंट ध्यान से सुनिए कि पॉलिनॉमियल का जो एक्सप्रेशन होता है उसमें कौन-कौन से फैक्टर्स या टर्म्स यूज होते हैं। सबसे पहला होता है कोफिशिएंट, जो आप जैसे देख सकते हैं सामने a n, a n minus one, a n minus two, इस तरीके से जो टर्म्स लिखे हुए हैं ए के, तो ए यहाँ पे एक कांस्टेंट है, means real number. Real numbers हम पढ़ चुके हैं कि कितने टाइप के हो सकते हैं। तो यहाँ पे ए जो है वो कांस्टेंट कोफिशिएंट है, जो कि किसी भी टाइप का रियल नंबर हो सकता है। नेक्स्ट एक्स, तो x is a unknown variable जिसके टर्म्स में पूरा ये एक्सप्रेशन यहाँ पे लिखा हुआ है। फिर पावर आपको दिख रहा होगा n, n minus one, तो n यहाँ पे अगेन कोई भी रियल नंबर हो सकता है, ठीक है, बट नेगेटिव नहीं होगा। ये इंपॉर्टेंट है कि जो पावर है आपका वो नेगेटिव नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, it is a positive integer always, ठीक है। नेगेटिव क्यों नहीं हो सकता? नेगेटिव उसका रीजन मैं आपको बताऊँगा अभी थोड़ी देर में। तो अभी तक हमने क्या समझा कि polynomial is an expression of coefficients which is ultimately constant और any real number, x, y, z कोई भी unknown variable, then power n, n minus one, ये डिसेंडिंग ऑर्डर में इसका पावर आपको दिख रहा है जो कि ऑलवेज पॉजिटिव इंटीजर ही होगा, नेगेटिव नहीं हो सकता है। आपको तुरंत मैं एक एग्जांपल देता हूं जिससे ज्यादा अच्छे से आपको क्लियर होगा। देखिए लिखा है p of u, तो जैसे कि मैं बताया p means polynomial का एक्सप्रेशन, तो उसके लिए नोटेशन हम p use करते हैं। U मतलब u is unknown variable जिसके टर्म्स में हम एक्सप्रेस करने वाले हैं। फिर लिखा है हाफ यू क्यूब, तो half is coefficient of u cube, तो half u cube is one term. Next minus एक ऑपरेटर है, माइनस प्लस मल्टीप्लाई डिवाइड, इस तरीके के हम ऑपरेटर्स भी यूज करते हैं। फिर है सेकेंड टर्म हमारा थ्री यू स्क्वायर, फिर नेक्स्ट है टू यू और माइनस फिर फोर। तो यहाँ पे जो half minus three plus two और माइनस फोर है स्टूडेंट्स, ये क्या है? कोफिशिएंट्स, ठीक है।
U variable है और u का पावर डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको दिख रहा है थ्री then to one फिर ज़ीरो हो गया। तो powers are always positive integer they can not be negative और इन फ्रैक्शन तो होप आपको ये एग्जाम्पल क्लियर हो चुका होगा। आप देखिए यहाँ पे लिखा है टर्म्स के बारे में terms of polynomials and coefficients ठीक? तो आप यहाँ तक नोट करिए, फिर आगे बढ़ते हैं। तो होप आपने नोट कर लिया है यहाँ तक। तो ये था डेफिनेशन ऑफ़ अ पॉलिनोमियल चलिए आगे डिस्कस करते हैं what are the types of polynomials next तो types of polynomials polynomials can be categorized in three types on different basis चलिए देखते हैं कि क्या है। फ़र्स्ट है based on number of distinct variables ये मैं अभी आपको एक एक करके एक्सप्लेन करूँगा नेक्स्ट स्लाइड में। नेक्स्ट बेस्ड ऑन डिग्री और third based on number of terms तो टर्म्स तो आपको क्लियर हो गए, क्या होता है terms in a polynomial degree चलिए डिग्री और ये डिस्टिंक्ट वेरिएबल्स आपको मैं नेक्स्ट स्लाइड में इन दोनों पॉइंट्स को क्लियर करता हूँ। तो आप फाइनली इस पेज को नोट कर लेंगे, वीडियो पॉज करके फिर आगे देखते हैं। नेक्स्ट चलिए आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट्स अब हम स्टार्ट करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ़ पॉलिनोमियल्स फाइनली तो तीन क्राइटेरिया आपने देखा अभी, जिसके बेसिस पे हम क्लासिफाई कर सकते हैं। चलिए फ़र्स्ट देखते हैं। तो polynomials classified by number of distinct variables variables आप जानते हैं एक्स वाई जेड कोई भी अननोन क्वांटिटी जिसको कि हम कैलकुलेट करेंगे आगे के एक्सरसाइज में आप देखिएगा। तो डिस्टिंक्ट वेरिएबल्स मतलब अगर वेरिएबल एक है या एक से अधिक है, उस बेसिस पे अगर हम क्लासिफाई करते हैं किसी पॉलिनोमियल को तो चलिए उनके टाइप्स देखते हैं। सबसे पहला जिसमें कि वेरिएबल वन हो, आप स्क्रीन के ऊपर देखिए अपने तो polynomial expression on in which only one type of variable is used is known as univariate, उसका नेम है। एग्जाम्पल देखिए x plus nine यहाँ पे आपको दिख रहा है कि इस एक्सप्रेशन में सिर्फ़ एक ही वेरिएबल x use हुआ है, एक से अधिक भी हो सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अगर जिसमें सिर्फ़ टू वेरिएबल्स यूज़ होते हैं उनको हम बोलेंगे बाईवेरिएट। देखिए x के साथ साथ y भी आ गया यहाँ पे अननोन वेरिएबल, तो ये पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन क्या कहलाएगा, बाईवेरिएट। ऐसा पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन जिसमें कि तीन वेरिएबल यूज हो रहे हैं उन, उसको हम बोलेंगे ट्राईवेरिएट। जैसे एग्जांपल देखिए x, y के साथ अब z भी आ गया, तो ये एक ट्राईवेरिएट पॉलिनोमियल है। तो होप आपको ये first type of classification on the basis of number of distinct variables clear हो चुका है। चलिए आगे देखते हैं सेकेंड टाइप। तो on the basis of degree classification of polynomial, पहले तो मैं आपको ये वर्ड डिग्री के बारे में बता दूँ। वैसे क्लास नाइन्थ में आपका पढ़ा हुआ है पॉलिनोमियल्स चैप्टर में कि what do you mean by a degree. तो degree is known as the power of variable in polynomial expression, power को बोलते हैं। जैसे कि अभी मैं आपको एग्जांपल दूँगा तो क्लियर होगा, देखते हैं।
अगर डिग्री माइनस इन्फिनिटी है, देखिए इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी तो पावर हो ही नहीं सकता, बट इन केस अगर थ्योरेटिकल हम एजम्पशन कर लें कि किसी वेरिएबल का पावर अगर माइनस इन्फिनिटी या प्लस इन्फिनिटी है तो ऐसे एक्सप्रेशन, पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन को हम बोलेंगे जीरो पॉलिनोमियल, क्योंकि कुछ नहीं आने वाला है, क्योंकि किसी भी नंबर या वेरिएबल का पावर माइनस इन्फिनिटी जीरो हो जाता है, देखिए, ठीक है। अगर किसी भी नंबर या वेरिएबल का पावर जीरो हुआ, देखिए next, if degree is zero तो भी एक कांस्टेंट आएगा और वो कांस्टेंट क्या आएगा, बाय डिफॉल्ट वन आएगा। For example x power zero one आएगा, y power zero one आएगा। किसी भी वेरिएबल या नंबर का पावर अगर जीरो हो, मतलब उसकी डिग्री अगर जीरो हो तो वो नंबर वन आता है, इतना आपको पता है। चलिए, अगर पावर वन हो जाए, मीन्स अगर डिग्री वन हो, जैसे x का power one, y power one, इस तरीके से, तो फिर हम पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन को बोलते हैं लीनियर पॉलिनोमियल, नेम है उसका। एग्जाम्पल देखिए x plus one, ठीक है, x का पावर क्या है, कुछ नहीं, कुछ नहीं मतलब बाय डिफॉल्ट वन है, ठीक है। इसमें कितने टर्म्स हैं इस एक्सप्रेशन में, दो टर्म है, एक x और दूसरा वन। नेक्स्ट, अगर डिग्री टू हो तो, पावर टू है तो नेम हो जाएगा क्वाड्रेटिक, ठीक है। देखिए यहाँ पे पावर टू हो गया x का, एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो नेम है क्वाड्रेटिक। अगर पावर थ्री हो जाए तो नेम है क्यूबिक, x का पावर थ्री प्लस टू, ठीक है, इसमें भी दो टर्म्स है, एक्स क्यूब और टू। अगर पावर फोर हो तो उसका नेम होता है क्वार्टिक या फिर बाई क्वाड्रेटिक, ठीक है। x का पावर फोर हो गया प्लस थ्री। तो ध्यान से सुनिए, यहाँ पे वेरिएबल कोई सा भी हो सकता है, x y z, but important है पावर, जिसको हम डिग्री बोल रहे हैं। अगर डिग्री वन हुई तो लीनियर पॉलिनोमियल, टू हुई तो क्वाड्रेटिक, थ्री हुई तो क्यूबिक और फोर हुई तो बाई क्वाड्रेटिक, ठीक है। बट आपके सिलेबस में सिर्फ क्यूबिक पॉलिनोमियल्स तक ही हम डिस्कस करेंगे, बाई क्वाड्रेटिक आपके सिलेबस में नहीं है। तो होप आपको ये दोनों क्लासिफिकेशन क्लियर हो चुका होगा। चलिए यहाँ तक आप नोट करिए इस पेज को, फिर आगे देखते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट स्लाइड में और थर्ड क्लासिफिकेशन। तो थर्ड जो क्लासिफिकेशन था वो था on the basis of number of terms, ये मैं आपको पहले बता चुका हूं। तो देखिए ऐसा पॉलिनोमियल जिसमें कि एक भी टर्म ना हो, मीन्स जीरो टर्म, तो उसको हम बोलते हैं जीरो पॉलिनोमियल। जीरो ही आएगा ऑब्वियसली अगर सिर्फ एक ही टर्म है, वो टर्म आपका वेरिएबल भी हो सकता है या कोई कांस्टेंट भी हो सकता है, ध्यान रखिएगा। तो उसको हम बोलेंगे मोनोमियल। एग्जाम्पल देखिए एक्स स्क्वायर, एक्स क्यूब भी हो सकता था, वाई पावर फोर भी हो सकता था, टू थ्री फोर कोई भी रियल नंबर भी हो सकता था। ऐसे एक्सप्रेशन को हम मोनोमियल बोलेंगे। नेक्स्ट, अगर टू हो नंबर ऑफ टर्म्स तो उनको बोलेंगे बाइनोमियल। देखिए दो टर्म आ गए, एक है एक्स स्क्वायर दूसरा वन। अगर तीन टर्म हो तो बोलेंगे ट्राइनोमियल। तो होप आपका ये सब क्लास नाइन्थ में ही पढ़ा हुआ है पॉलिनोमियल्स चैप्टर में, ठीक है। देखिए एक्स स्क्वायर एक टर्म हो गया, एक्स दूसरा टर्म और वन क्या हो गया तीसरा टर्म। तो यहाँ पे तीन टर्म वाले पॉलिनोमियल को हम बोलेंगे ट्राइनोमियल, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं अब नेक्स्ट। नेक्स्ट है वैल्यू ऑफ अ पॉलिनोमियल। ये चीज भी आप क्लास नाइन्थ में आ, निकाले हैं कई बार एनसीईआरटी के एक्सरसाइज में, बट मैं आपको एक बार रिमाइंड करा दूं क्योंकि टेंथ में भी आपको ये चीज कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो ध्यान से समझ लीजिए।
कि किसी भी पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन में अगर उसका हमको वैल्यू निकालना है किसी पर्टिकुलर नंबर पे तो कैसे निकालते हैं। देखिए, if p of x is a polynomial in variable x obviously and alpha is any real number, और अगर हम x के जगह अब अल्फा पुट करके p of alpha निकालना चाहें, देखिए p of alpha क्या करेंगे, x को अल्फा पुट करेंगे, alpha is any real number, ठीक है। तो p of alpha कैसे निकालेंगे देखते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। देखिए, if p of x is suppose x cube minus six x square plus eleven x minus six, अब इस पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन का वैल्यू हमको माइनस टू के लिए अगर कैलकुलेट करना है, suppose alpha is minus two, तो x को माइनस टू हम पुट कर देंगे जहां जहां भी x है इस पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन में। तो चलिए देखते हैं, p of minus two, तो x की जगह हमने माइनस टू सब्सटीट्यूट किया और सॉल्व किया, आंसर हमारा आ चुका है माइनस सिक्सटी। आप इसको कैलकुलेट करके देख लीजिए। तो finally p of minus two minus sixty आ गया। तो होप आपको क्लियर हो चुका है कि किसी भी नंबर का अगर हमको, सॉरी, किसी भी पॉलिनोमियल का अगर हमको वैल्यू निकालना है किसी भी पर्टिकुलर गिवन रियल नंबर्स के बेसिस पे, तो इस तरीके से हम वेरिएबल के जगह उस वैल्यू को सब्सटीट्यूट करके वैल्यू ऑफ कंप्लीट पॉलिनोमियल निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहां तक नोट करिए, फिर आगे देखते हैं। होप आपने नोट कर लिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। नेक्स्ट है हमारा जीरो ऑफ पॉलिनोमियल। स्टूडेंट्स ये भी कुछ नया नहीं है आपके लिए, ये भी आपका पढ़ा हुआ है। जीरो ऑफ पॉलिनोमियल किसको बोलते हैं या रूट भी बोलते हैं इसको। चलिए मैं आपको दिखाता हूं, उसके बाद फिर हम देखेंगे ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन, जिसके बेसिस पे आपका एनसीईआरटी का जो सेकंड, अ, 2.1 है एक्सरसाइज, चैप्टर 2 का फर्स्ट एक्सरसाइज, वो इसी पे बेस्ड है, ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन पे। उससे पहले हम समझते हैं जीरो ऑफ अ पॉलिनोमियल। देखिए आपके सामने अब आ गया है स्क्रीन के ऊपर। जीरो किसको बोलेंगे पॉलिनोमियल के? जीरो एक ऐसा नंबर होगा जिसको कि अगर हम x के जगह या जो भी वेरिएबल यूज हुआ है पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन में उसके जगह अगर पुट कर दें तो पूरा एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, जीरो। फिर से रिपीट कर रहा हूं, जीरो एक ऐसा रियल नंबर है जिसको कि हम वेरिएबल की जगह जब पुट करें तो पूरा पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन क्या हो जाना चाहिए, जीरो। एक एग्जांपल देखिए आप यहाँ पे, suppose p of x is x cube minus six x square plus eleven x minus six, एक एक्सप्रेशन आपको गिवन है। अगर हम x के जगह वन पुट करते हैं तो भी हमारा पूरा एक्सप्रेशन सॉल्व होकर जीरो आ रहा है। टू पुट करते हैं तो भी पूरा एक्सप्रेशन सॉल्व होकर जीरो आ रहा है। थ्री पुट करते हैं तो भी एक्सप्रेशन जीरो हो जा रहा है। इसका क्या मतलब हुआ कि ये जो गिवन पॉलिनोमियल है इसके तीन जीरोस हैं, क्या क्या, वन, टू और थ्री। तो यहाँ पे वन, टू और थ्री ऐसे रियल नंबर्स हैं जिनको कि जब हम x की जगह सब्सटीट्यूट करते हैं तो वो पूरे एक्सप्रेशन को जीरो कर देते हैं, इसलिए वन, टू और थ्री इस गिवन पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन के जीरोस हैं, ठीक है। आपको मैं एक टिप देता हूं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, आप सॉल्व करने से पहले या फाइंड आउट करने से पहले ही बता पाएंगे कि किसी भी पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन के जीरोस कितने आने वाले हैं। तो ये चीज आइडेंटिफाई करने के लिए आप उसके डिग्री को आइडेंटिफाई करिए। तो गिवन पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन का डिग्री क्या होगा, degree is always the highest power.
कुछ लोगों को कंफ्यूजन होगा कि सर यहाँ पे पावर तो थ्री भी है एक्सप्रेशन का टू भी है एक्स का पावर फिर एक्स का पावर वन भी है। तो हम डिग्री किसको बोलेंगे? तो degree is always the highest power तो हाईएस्ट पावर क्या है इस पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन का आप खुद देखिए थ्री तो ये क्यूबिक पॉलिनोमियल है। क्लासिफिकेशन हम देख चुके हैं, इसका डिग्री थ्री है। तो क्योंकि इस पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन का डिग्री थ्री है तो इसके जीरोस भी तीन ही आएँगे, जो आ चुके हैं वन टू और थ्री अगर आपको ट्राई करना है तो इसी एक्सप्रेशन में आप x की जगह फोर पुट करके देखिए तो आपको पता चलेगा एक्सप्रेशन ज़ीरो नहीं होगा। इसका मतलब कि four is not a zero of given polynomial. देखिए जीरोस कोई भी नंबर हो सकता था, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हमेशा वन टू थ्री ही आएगा। कोई भी दुनिया का नंबर उठाइए, रियल नंबर, उसको आप सब्सटीट्यूट करके देखिए हिट एंड ट्रायल मेथड से। अगर पूरे एक्सप्रेशन को जीरो कर दे वो नंबर तो ही वो इस पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन का जीरो होगा, नहीं तो नहीं होगा, ठीक है। चलिए, तो होप आपको जीरो क्लियर हो चुका होगा और ये भी पता चल गया कि जो डिग्री होता है वो रिप्रेजेंट करता है कि उसके कितने जीरोस होंगे। तो सिमिलरली क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के जीरोस कितने आएँगे? सिर्फ दो, क्योंकि डिग्री उसकी टू होती है हाईएस्ट पावर। लीनियर के कितने आएँगे? सिर्फ एक ही जीरो आएगा क्योंकि उसका हाईएस्ट पावर वन होता है। क्यूबिक के तीन आएँगे, बाई क्वाड्रेटिक के चार। चलिए अब आगे बढ़ते हैं ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन की तरफ। आपको मैं बता दूं कि आपके सिलेबस में सिर्फ दो ही टाइप के पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन का ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन आपको स्टडी करना है। पहला है लीनियर, दूसरा है क्वाड्रेटिक। तो चलिए आगे देखते हैं। फर्स्ट लीनियर, ये देखिए आपके सामने एक लीनियर पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन आ चुका है, y is equals to two x minus five, ठीक है। तो two x minus five, obviously x का पावर वन है तो ये एक लीनियर पॉलिनोमियल है क्योंकि उसकी डिग्री टू है। अब ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन मतलब ये जो गिवन इक्वेशन है हमको, उसका हमको ग्राफ प्लॉट करना है। तो ये तो आप क्लास नाइन्थ में भी किए हैं, linear equation in two variables वाले चैप्टर में, याद करिए कैसे करते हैं ग्राफ प्लॉट। आप x का वैल्यू अपने मन से कोई भी सेलेक्ट करते हैं, जैसे कि यहाँ पे हमने दो नंबर ले लिया है, x को वन और फोर, तो उसके बेसिस पे y के कुछ वैल्यूज आएंगे सॉल्व करके। कहाँ पुट करना है हमको x? इसी इक्वेशन में। तो x को अगर हम यहाँ इस एक्सप्रेशन में वन पुट करते हैं तो two minus five minus three आ जाएगा y, है ना। अगर x की जगह फोर पुट करते हैं तो two into four eight minus five ये थ्री आ गया। तो x के दो वैल्यूज के लिए करस्पॉन्डिंग y के भी दो वैल्यूज आ चुके हैं। हमको सिर्फ और सिर्फ दो ही कोऑर्डिनेट चाहिए किसी भी ग्राफ को प्लॉट करने के लिए। तो चलिए देखते हैं कि इसका ग्राफ कैसे बनेगा आगे। इन वैल्यूज को आप याद रखिएगा, इन कोऑर्डिनेट्स को। पहला कोऑर्डिनेट है आपका वन कॉमा माइनस थ्री और दूसरा हो जाएगा फोर कॉमा थ्री। इन्हीं दो कोऑर्डिनेट्स को प्लॉट करके हम इस लीनियर पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन का ग्राफ प्लॉट करेंगे। तो पहले यहां तक आप नोट करेंगे, वीडियो पॉज करके फिर आगे देखते हैं।
चलिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब हम प्लॉट करने वाले हैं graph of that linear polynomial जिसके दो कोऑर्डिनेट हमने ऑलरेडी निकाल लिए हैं। तो मैं आपको डायरेक्ट ग्राफ दिखाता हूँ, फिर यहाँ पे जो स्टेटमेंट लिखा है वो एक्सप्लेन करूँगा। तो देखिए इस तरीके से आप कॉपी में अपने ग्राफ बना सकते हैं, अपने से ही बना सकते हैं। तो हमने दो एक्सिस बना लिया, पहले तो एक्स और वाई आप जानते हैं, फिर एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ध्यान से स्टूडेंट, लाइन के दोनों तरफ एरो होना चाहिए, ये लाइन सेगमेंट नहीं है, लाइन है। उसके दो कोऑर्डिनेट क्या क्या आए थे, एक था फोर कॉमा थ्री, दूसरा था वन कॉमा माइनस थ्री, हमने निकाला था टेबल में। उन्हीं दोनों पॉइंट्स को प्लॉट किया तो एक स्ट्रेट लाइन आ गया। तो very important, graph of a linear polynomial is always straight line, ठीक है। अच्छा, जो हमने पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन अभी लिया है एज एग्जांपल, उसमें वेरिएबल क्या है, एक्स है वेरिएबल। तो ऑब्वियसली ये जो लाइन है स्ट्रेट लाइन लीनियर पॉलिनोमियल का ग्राफ, वो कहीं ना कहीं एक्स एक्सिस को किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे कट करेगा ही। आप ग्राफ प्लॉट करके देख लेंगे तो क्लियरली दिख रहा है कि वो five by two comma zero इस कोऑर्डिनेट वाले पॉइंट पे एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, ये ग्राफ स्ट्रेट लाइन। तो क्लियरली एक्स एक्सिस को ही क्यों कट कर रहा है, वाई को क्यों नहीं कर सकता? वाई को भी कर सकता था, बट ये जो हमारा इक्वेशन दिया है एक्सप्रेशन पॉलिनोमियल का, वो एक्स के टर्म्स में है वेरिएबल, इसीलिए वो एक्स एक्सिस को ही कट करेगा ग्राफ। अगर वो वाई के टर्म्स में होता तो क्लियरली वाई को कट करता, वाई एक्सिस को, ठीक है। बट जिस भी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करता है वो पॉइंट जीरो कहलाता है, ठीक है। अब यहाँ पे तो कोऑर्डिनेट्स में हमारे पास दो वैल्यू है, एक है फाइव बाई टू और एक है वाई का जीरो, ठीक है। तो फाइव बाई टू क्या है, five by two is the zero of this linear polynomial. आप ट्राई करके देख लीजिए, यहाँ पे आप इस पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन में x के जगह अगर फाइव बाई टू पुट करते हैं तो ये पूरा एक्सप्रेशन जीरो हो जाएगा। तो कहने का मतलब क्या हुआ, इस गिवन लीनियर पॉलिनोमियल का जीरो क्या है, फाइव बाई टू, और कितने जीरोज आएंगे, सिर्फ एक ही आएगा। क्यों? क्योंकि डिग्री जो है इस पॉलिनोमियल का वो वन है लीनियर का। तो होप आपको ये स्टेटमेंट भी क्लियर हो चुका होगा कि लीनियर पॉलिनोमियल का डिग्री वन, तो उसके जीरोज वन आएंगे, और वो एक्स एक्सिस को कितने पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा, ओनली वन पॉइंट, ठीक है। तो उसका जीरो वन होता है। तो चलिए यहां तक नोट करिए, ग्राफ आराम से आप बना लीजिए, फिर आगे देखते हैं। चलिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। और अब है नेक्स्ट हमारा geometrical representation of quadratic polynomial. जैसे मैं आपको बताया था कि सिर्फ दो ही टाइप के आपको पॉलिनोमियल ग्राफिकली अपने सिलेबस में स्टडी करना है, एक था लीनियर, दूसरा है क्वाड्रेटिक। क्वाड्रेटिक देखिए हमने एक एग्जांपल ले लिया, x square minus two x minus eight, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है क्योंकि इसकी degree means highest power two है। तो इसको सेम फिर वैसी टेबल बनाएंगे, x के मन चाहे वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे, करस्पॉन्डिंग हमको y के वैल्यूज बहुत सारे मिल जाएंगे। मिनिमम आपको तीन चार पॉइंट पुट कर लेना चाहिए, बट यहाँ पे काफी सारे पॉइंट्स यहाँ आपको सामने दिख रहे हैं। चलिए इसका ग्राफ देखते हैं। ये देखिए ग्राफ प्लॉट हो गया इसका, यू शेप में आपको दिख रहा है। जितने भी पॉइंट्स हैं हर एक पॉइंट को हमने प्लॉट किया है, ये कर्व के फॉर्म में आया है। तो पहली बात तो ये कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का जो ग्राफ होता है वो होता है कर्व।
ठीक है? और जैसे लीनियर पॉलिनोमियल का ग्राफ सिर्फ़ एक ही पॉइंट पे एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट कर रहा था तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का ग्राफ, ध्यान से सुनिए, एक्स एक्सिस को दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा। देखिए, एक यहाँ पे कर रहा है ग्राफ में आप देखिए, माइनस टू कॉमा ज़ीरो पे और दूसरा फोर कॉमा ज़ीरो पे सेकेंड पॉइंट इंटरसेक्ट कर रहा है एक्स एक्सिस को। एक्स एक्सिस को ही क्यों कर रहा है? क्योंकि जो हमारा एक्सप्रेशन है पॉलिनोमियल का वो एक्स वेरिएबल के टर्म्स में है। अगर वाई वेरिएबल के टर्म्स में होता है तो ऑब्वियसली वाई एक्सिस को भी इंटरसेक्ट करता। बट इंपॉर्टेंट ये है कि जिस दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है उसके कोऑर्डिनेट्स से ही हमको जीरोस पता चल जाएगा इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का। तो क्या क्या हो जाएँगे जीरोस? वाई कोऑर्डिनेट को तो आपको देखना नहीं है क्योंकि वो तो वैसे ही बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो है। एक्स कोऑर्डिनेट आप देखिए माइनस टू है एक और दूसरा है फोर। तो obviously minus two and four are the two zeros of this given quadratic polynomial. तो होप आपको क्लियर हो चुका है, उसके दो जीरोस भी आपको क्लियरली दिख रहे हैं ग्राफ में, और ये भी समझ में आ गया कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के ग्राफ एक्सेस को सिर्फ़ दो ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर सकते हैं। याद रहे एक्सेस एक्स भी हो सकता है, वाई भी हो सकता है, डिपेंडिंग कि आपका पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन कौन से वेरिएबल के टर्म्स में दिया है। चलिए यहाँ तक नोट करिए, ग्राफ आराम से आप बनाइए। इसके बाद हम देखेंगे एनसीईआरटी एक्सरसाइज 2.1, फर्स्ट एक्सरसाइज है आपके सेकंड चैप्टर का, वेरी इजी, एक ही क्वेश्चन है उसमें और उसमें भी कुछ सॉल्व नहीं करना है, वो हम देखते हैं थोड़ी देर में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, एनसीईआरटी एक्सरसाइज 2.1, ये देखिए एक ही क्वेश्चन है, मैं क्वेश्चन दिखाता हूं आपको पहले। ये देखिए उसमें टोटल सिक्स ग्राफ आपको दिख रहे हैं क्वेश्चन के अंदर, और आपको ग्राफ को देख करके सिर्फ ये बताना है कि जो गिवन पॉलिनोमियल्स एक्सप्रेशन है इन रिस्पेक्टिव ग्राफ्स के, है ना, उनमें कितने जीरोस हैं। तो जैसे कि अगर हम पहला ग्राफ देखें तो यहाँ पे कौन सा एक्सिस इंटरसेक्ट हो रहा है ग्राफ से, क्लियरली ये ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन का है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन होगा वो किस टाइप का होगा, लीनियर, है ना। और उसके जीरोस कितने आएँगे, एक ही आएँगे। कहाँ पे आएँगे, जहाँ पे वो एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगा। ये देखिए यहाँ पे कर रहा है, कितने जीरोस होंगे फर्स्ट वाले ग्राफ में, वन जीरो। सेकेंड ग्राफ का आप देखिए कर्व एक आया है और वो एक्सिस को कितने पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है, टू पॉइंट, एक यहाँ पे वाई एक्सिस को और दूसरा यहाँ पे एक्स एक्सिस को। तो कितने जीरोस हो जाएँगे यहाँ पे पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन के, बताइए आप, दो जीरोस होंगे, ठीक है। लेकिन देखिए एक चीज आप क्वेश्चन में समझिए कि आपको यहाँ पे बोल दिया है कि आपका जो पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन है वो x के ही टर्म्स में है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे मैं बताया वेरिएबल आपका x भी हो सकता है, y भी हो सकता है, ठीक है, ध्यान से सुनिए। तो अगर इस बेसिस पे अगर हम देखें तो जो फर्स्ट वाला ग्राफ है वो तो x axis को कहीं भी इंटरसेक्ट नहीं किया। हाँ, अगर ये p of y लिखा होता, ध्यान से समझ लीजिए, तो फिर इसका आंसर वन ज़ीरो हो जाता। बट क्योंकि p of x दिया है तो आपका ऑलरेडी गिवन है कि जो एक्सप्रेशन है पॉलिनोमियल का वो x के ही टर्म्स में, तो क्या ये x axis को इंटरसेक्ट किया कहीं पे, नहीं किया, तो इसका क्या आंसर होगा, जीरो, एक भी जीरोज नहीं है इसके, ठीक है, जीरो जीरोज।
नेक्स्ट सेकेंड वाले ग्राफ में सिर्फ अब एक्स एक्सिस पे हम फोकस करते हैं, क्योंकि हमको गिवन है कि एक्सप्रेशन हमारा एक्स वेरिएबल के टर्म्स में। तो एक्स एक्सिस को देखिए कितने पॉइंट पे इंटरसेक्ट हुआ, सिर्फ एक ही पॉइंट पे, तो सिंगल जीरो। थर्ड वाले ग्राफ में हम देखें एक्स एक्सिस को देखिए कितने पॉइंट पे इंटरसेक्शन है, वन टू थ्री, तो इसके तीन जीरोस, मतलब ये क्यूबिक पॉलिनोमियल होगा, है ना। और ये सेकंड वाला क्या रहा होगा, लीनियर रहा होगा। लीनियर नहीं बोल सकते इसको, एक ही पॉइंट आया बट कर्व है, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ वाला कितने पॉइंट पे इंटरसेक्ट हुआ है एक्स एक्सिस, वन टू, तो इसके दो जीरोस हैं। इसको देखिए कितने पॉइंट पे इंटरसेक्ट हुआ है, वन टू थ्री फोर, तो इसके फोर जीरोस हो गए। इसको देखिए वन टू थ्री, सिर्फ एक्स एक्सिस को ही देखिएगा, वाई एक्सिस भी इंटरसेक्ट हो रहा है, बट यहाँ पे आपको सिर्फ फोकस एक्स एक्सिस को ही करना है, क्योंकि पॉलिनोमियल आपका एक्स वेरिएबल के ही टर्म्स में है। तो यहाँ पे वन टू थ्री, तीन पॉइंट्स पे इंटरसेक्शन था, इसके तीन जीरोस होंगे। तो आंसर भी देख लेते हैं जल्दी से। देखिए वही लिखा हुआ है, यहाँ पे सिर्फ दो ही पार्ट सॉल्व करके दिखाया है। फर्स्ट पार्ट में नो जीरोस लिखा है क्योंकि एक्स एक्सिस को एक भी जगह इंटरसेक्ट नहीं कर रहा है, और सेकंड वाले ग्राफ में सिंगल जीरो, मतलब intersection only at one point, तो सिर्फ इसका एक जीरो है ऐसा लिखा है। बट मैंने पूरे पार्ट्स डिस्कस कर दिए हैं यहाँ पे, तो बाकी के भी रिमेनिंग पार्ट्स का आप आंसर अपने कॉपी में लिख लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपका एनसीईआरटी एक्सरसाइज 2.1 कंप्लीट हो गया है आज, और हमने क्लियरली ज्योमेट्रिकल एक्सप्रेशंस कैसे रिप्रेजेंट करना है किसी भी पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन का वो देख लिया। साथ ही साथ हम ये जान पाए हैं कि point of intersection zero represent करता है, ठीक है। तो होप आपको आज का टॉपिक क्लियर हुआ हो, बट कोई भी डाउट हो आप दो तीन बार प्ले करके देखें वीडियो, ठीक है। तो आप एक्सपेक्टेड है कि आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। फिर भी अगर कुछ रह जाए तो आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप करिए, या हमारे ऐप में चैट सेक्शन में जा करके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you.